किसान भाइयों और बहनों, आप सभी का स्वागत है। गन्ने की रोपण विधि से अच्छा उत्पादन लिया जा सकता है। यह प्लाट राजेश जी का है। इस प्लाट की जो लाइन से लाइन की दूरी है, वह पाँच फीट है और जो पौधे से पौधे की दूरी है, वह पंद्रह इंच है, यानी सवा फीट दूरी है। गन्ने की पौध तैयार करके 25 दिन पुरानी पौध को लगाया गया है। गन्नों की संख्या करीब एक एकड़ में चालीस हज़ार के आसपास है। इसमें आप देख सकते हैं जितने टिलर्स हैं, वो सभी मिलेबल केन के रूप में यानी बेचने लायक गन्ने हो पाएँगे। अभी तक जो किसान भाई गन्ने की खेती करते चले आ रहे हैं, वह गन्ने के टुकड़े की बुआई करते हैं, लेकिन यहाँ आप देखेंगे कि रोपाई की गई है। हम आगे के वीडियो में इसके बाद और वीडियो जो हमारे किसान हैं राजेश जी, इनके खेतों के बनाएँगे। इससे आप काफ़ी कुछ सीख सकते हैं। इन्होंने पौध की रोपाई की है, यानी गन्ने की पौध ट्रे में तैयार करके फिर उसको अपने खेत में लगाया है। लगाते समय इस बात का ध्यान रखा गया है कि जो पौध लगाई गई है उसको बिल्कुल कंपैक्ट कर दिया गया है, यानी पैर से जो अंगूठा होता है उससे दबा करके और ये उखाड़ करके देखा कि पौधा उखाड़ने लायक ना रहे। फिर देखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो ड्रिप लाइन है डाली गई है, ये जो पौधे हैं इनके बिल्कुल करीब पड़ी हुई है। जो गन्ने की सूखी पत्तियाँ हैं उनको बीच में निकाल करके और डाल दिया गया, जिसको खाद के रूप में परिवर्तित किया जा सकता है। किसान भाइयों, जो परंपरागत रूप से आप गन्ने की खेती करते थे, जिसमें गन्ने के टुकड़े का आप प्रयोग करते हैं, उसमें जो बीज की मात्रा है वह ज़्यादा लगती है, जिससे बीज का जो चयन है यानी बीज की देखभाल भी आप बेहतर तरीके से नहीं कर पाते हैं और उसका परिणाम ये होता है कि उसका ट्रीटमेंट भी बेहतर नहीं होता है और बाद में जो गन्ने का जमाव है वह भी प्रभावित हो जाता है। लेकिन अगर आप पौध तैयार कर लें और खेत में इस तरीके से लगाएँ तो ज़्यादा उत्पादन आप ले सकते हैं और उत्पादन ज़्यादा ले सकते हैं और पहले से ही ये जान सकते हैं कि हमारे खेत का कितना उत्पादन आने वाला है। और अगर कहीं आपका जमाव कम है, जैसा कि इन्होंने बताया कि करीब इनका जमाव यानी जो जर्मिनेशन है वह भी करीब 10 से 15 प्रतिशत तक प्रभावित हुआ था, जिसकी बाद में इन्होंने गैप फिलिंग कर ली थी, जिसके कारण इनका बेहतर उत्पादन मिल पा रहा है। तो किसान भाइयों, मैं ये बता रहा था कि अगर पौधरोपण कर लें तो आप अच्छा उत्पादन ले सकते हैं। उसका कारण ये है कि जब हम पौध लगाते हैं तो सारे पौधे एक ही आयु के होते हैं और जब खेत में हम जो सेट हैं उनकी बुआई करते हैं तो अगर कोई हमारा सेट ऐसा है, टुकड़ा है जिसकी आँख नीचे की तरफ चली गई तो पाँच दिन बाद उसका जमाव होता है। अगर नीचे के गन्ने का टुकड़ा है उसका जमाव पाँच दस दिन बाद होता है। इसी तरीके से अगर कोई आँख डैमेज है उसका भी जो ग्रोथ है वो अलग होती है, ज़्यादा दिन लगते हैं उसकी ग्रोथ में। इस तरीके से हमारी जो पूरी फसल है वह एक तरीके से अनइवन हो जाती है, यानी असमान हो जाती है। लेकिन अगर हम पौधरोपण विधि से गन्ने की खेती कर लें तो जो खेती की लागत है गन्ने की उसको भी कम कर सकते हैं और साथ ही में हम अच्छे से अच्छा उत्पादन ले सकते हैं। यहाँ आप ये देख सकते हैं कि जब हम पौधे लगाते हैं तो उसके चारों तरफ चाहे तो निराई गुड़ाई कर सकते हैं और पौधे पर ही हमारा चाहे ड्रेंचिंग करना हो ह्यूमिक एसिड का, फल्विक एसिड का या एमिनो एसिड्स का, और चाहे हमें फर्टिलाइज़र का एप्लीकेशन करना हो या हमें ट्राइकोडर्मा भी डालना हो, ऐसी दशा में हम सीधे पौधे के पास ड्रेंचिंग कर सकते हैं और उसका चारों तरफ से जड़ों को तोड़ भी सकते हैं। हम आगे भी और बेहतर इसके वीडियो आपको बनाएंगे और पूरी विधि समझाएंगे, आगे के वीडियो में फिर से बनाएंगे। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।